कि इस वडियो में हम जानेगे वट इफ इस डा में डिफ्रेंस बेटविन राउटर एंडेक्सेस पॉइंट टुपर यू राउटर की बना लेते यह हमारा चोटा सा राउटर और यह हमारे पास से एक्सेस पॉइंट दोनों दीखने में एक जैसे यह मगर दोनों का फॉंसन थोड़ा अलग है जो यह राउटर होता है इसमें एक्सेस पॉइंट इंड बिल्ड होता है तो एक्सेस पॉइंट के तरह वर्क कर सकता है हाँ मगद एक सेपॉंटं ोग्नि और मिलता है jos 12 बहुत कुछ मिलता है जो एक इसे को करतें एक दूसरे से तो फूर एक्जाम्पल एक डाउटर जाद से यादा दस या भीस दस ते बीस क्लाइट को रेंडल कर सकता है है अगर क्लाइट का लूट पड़ेका तो यह आउटर का सेप्यों क्रेश हो सकता है जिससे हमें लाउटर में काफ़ ज्यादा लैक दिखेंगे और लेटेंसी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी एवन दो सो मिली सेकंड ज्यादा भी हो सकता है कभी कभार तो मैंने दस बारा क्लाइंट पर पांट सो मिली सेकंड का रिस्पॉंस देखा है तो काफ़ ज्यादा है वी लोट पड़ जाता कि दस से बीस क्लाइंट जोड दिया जाए तो और यहीं एक्सेस पॉंट में क्या होता है अगर आप इस पे 30 या 50 क्लाइंट भी डाल दे तो यह अराम से हैंडिल कर लेगा क्योंकि बनाई इसलिए होता कि जाय स्यादा है क्लाइ आपको बहुत कमी जगह दिखते हैं कि एक्सेसमेंट थोड़ा एक्सपैंसे बहुते हैं इस एक्सेसमेंट करता क्या है तो हमार पास एक एक्सेस पॉइंट है तो इसका सिंपल सा वर्क है यह वाइलेस क्लाइंट को सिफ वाय क्लाइंट में कनवर्ट कर देगा एक्जामपल यहां पर एक डिवाइस है और यहां पर एक चीज़ लिए जितने भी वाइलेस क्लाइंट होगे इन सब को यह वाइलेस क्लाइंट में कनवर्ट कर देगा जिसे ही अराम से इन वाइलेस क्लाउंट को मैनेज कर सकें तो बेसिकली एक्सेस पॉइंट लेक्ट लेने क्लाइंट में कनवर्ट कर देता है आप जातर बिजनेश क्लास में सब्सक्राइए पॉइंट के इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वहां पर एक दो वाइरलेस नेट्वर्क ने होते हैं कई सारे वाइरलेस नेट्वर्क होते हैं तो अगर उसी जगा पर रौटर हो तो उनको मैनेज करना थोड़ा दिफिकल्ट हो जाता है इसलिए हम एक्सेस पॉइंट के स्तमाल करते हैं कि दो तिन एक्सेस पॉइंट बना लेता हूं कि एक स्वीच है इस सारे एक्सेस पॉइंट एक कनेक्शन पर जुड़े हुए अगर मान लिजे इस सक्सेस पॉइंट का यूज पासवर्ड एससाइड एपी और इसका भी एपी है तो अगर किसी यूजर ने इसका पासवर्ड चेंज करके पूरे इंटाया नेट रेक्स का एससाइड का नाम कर दिया है अगर इस जगाप पर राउटर होते तो उसको हर एक राउटर में जाके मैनुवली स्ट करना पड़ता है इससे टाइम कंसिप्शन होता तो इस प्रॉब्रम को सॉल्व करने के लिए सिफ एक सिंगल डिवाइज होता है यह क्लाउट कंट्रोलर होता है काफी एक्सपेंसिव होता है तो यूजर क्या करेगा सिफ एक इस क्लाउट कंट्रोलर में एपीवन एससाइडी सेफ करेगा और ऑटोमेटिकली सारे एससाइडी रिप्लेस होके एपीवन हो जाएगे और काफी ज्यादा क्लाउट को भी हैंडिल कर सकता है बस यह डिफ्रेंस है एक्सेस पॉइंटर राउटर में अधिया में एक्सेस पॉइंट इस्तमाल करते हैं और चोटे मोटे जगहें से हमारे घरों में वहाँ पर आउटर इस्तमाल करते हैं तो यहीं तब इन डिफ्रेंस बिटूइन राउटर एंड एक्सेस पॉइंट इसनान करते हैं? तो यहीं करते हैं तोपले साथ करते हैं